तो फिर दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग, चलिए आज की Tech news शुरू करते हैं। आज पहली जो Tech news है ये आती है पोको की तरफ से, और ऐसा बताया जा रहा है कि जो पोको अपना नया फ़ोन मतलब Poco X3 को लॉन्च करेगा, ये इंडिया में launch date आ गया है, ये है एट सितंबर, मतलब एट सितंबर को पोको अपना X3 India में लॉन्च करेगा। इसमें आपको बहुत सारे स्पेसिफिकेशन दिखाए जा रहे हैं कि जो बहुत ही अच्छा है, जैसे कि आपको स्नैपड्रैगन का सेवन थर्टी टू वाला प्रोसेसर मिलता है, जो मतलब सेवन थर्टी से थोड़ा ज़्यादा बेटर आपको परफॉर्मेंस देगा। क्वाड कैमरा सेटअप है, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, और आपको सेल्फी में मिलता है ट्वेंटी मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा, ओ अमेजिंग। और आपको तो एक पता ही है वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का आपको डिस्प्ले मिलेगा जो six point six seven inch हो सकता है, तो बहुत ही अच्छा है। और आपको एमोलेड डिस्प्ले भी शायद मिलेगा। और थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जिंग तो हो गई, और पाँच हज़ार एक सौ साठ एम एच का एक बड़ा सा बैटरी आपको इसके साथ मिलता है। तो देखते हैं एट सितंबर क्या होता है और Poco X3 को लॉन्च करने के बाद ये कब तक अवेलेबल होता है मार्केट में। और जो हमारा नेक्स्ट न्यूज़ आती है ये आती है digital India Atmanirbhar Bharat innovation challenge को लेकर। और कुछ दिन पहले ये आया था, आपको पता ही होगा, और इसमें सात सात हज़ार से भी ज़्यादा पार्टिसिपेट किए थे और बहुत सारे लोगों ने जो ऐप बनाया था, तो उनमें से गेमिंग कैटेगरी में फर्स्ट आया है world cricket champion two WCC2। ये गेम जो है ये आ, मतलब उस गेमिंग कैटेगरी में एज अ इंडियन ऐप सबसे ऊपर आता है, सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा वोट मिला है इसको। और जैसे कि शॉपिंग के आप अगर देखते हो तो शॉपिंग में आपको मॉल नाइन्टी वन मिल जाता है। इंटरटेनमेंट के लिए अगर देखते हो तो फिर मीम चैट आता है। ऐसे बहुत सारे कैटेगरी के बहुत सारे ऐप है जो एक से तीन नंबर के बीच आया है, मतलब फर्स्ट सेकंड थर्ड ऐसे करके बहुत सारे आपको दिया गया है। तो एक अच्छा ही एक मतलब स्टेप है डिजिटल इंडिया के ग्रोथ के लिए। और जो नेक्स्ट न्यूज़ आती है ये आती है हमारे रेडमी की तरफ से, और रेडमी अपना नाइन को लॉन्च कर दिया है इंडिया में। इसका जो स्टार्टिंग प्राइस है ये है आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, और हायर वेरिएंट का प्राइस है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। जो आपको स्टार्टिंग वेरिएंट मिलता है वो मिलता है four G B sixty four G B, और हायर वेरिएंट है four G B one twenty eight G B. इसमें आपको हीलियो जी थर्टी फाइव वाला प्रोसेसर मिलता है, जो नॉर्मल यूज़ के लिए कोई मतलब आपको प्रॉब्लम नहीं देगा, गेमिंग भी थोड़ा बहुत चल जाएगा। और आपको six point five three inch का H D plus I P S display मिलता है, थर्टीन मेगापिक्सल का आपको रियर कैमरा सेटअप मिलता है, जिसमें आपको डुअल कैमरा ऑब्वियसली मिलेगा। और, और आपको पाँच, पाँच मेगापिक्सल का एक सामने फ्रंट कैमरा दिया गया है। पाँच हज़ार एम एच का बड़ा सा बैटरी है, कोई फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट नहीं है, शायद दस, दस वाट का कोई चार्जर दे सकता है। और ऐसा बताया जा रहा है कि जो ईशान अग्रवाल है, इन्होंने ट्वीट करके ऐसा बताया कि readmi 9i भी बहुत ही जल्दी आने वाला है। तो इसमें भी आपको दो वेरिएंट मिल सकता है, फोर सिक्सटी फोर और फोर वन ट्वेंटी एट। तो देखते हैं रेडमी 9 तो अभी लॉन्च हो गया है, लेकिन readmi 9i कब तक आता है।
और जो नेक्स्ट न्यूज़ आती है, ये आती है सैमसंग M51। आपको तो पता ही है, कुछ दिन पहले मैंने आपको Tech news में ही बता दिया था कि सैमसंग M51 जो है इसमें 730 वाला प्रोसेसर हो सकता है स्नैपड्रैगन का, लेकिन ये लिस्ट हो गया है गूगल प्ले कंसोल पे। मतलब अगर गूगल प्ले कंसोल में लिस्ट हो गया है तो फिर ये फ़ोन एग्जिस्ट करता है और जो स्पेसिफिकेशन दिखाया जा रहा है वही हो सकता है। तो फिर इसमें आपको साफ साफ दिखाया जा रहा है कि स्नैपड्रैगन 730 वाला प्रोसेसर हो सकता है तो हो सकता है। और सात हज़ार एम एच का एक बड़ा सा बैटरी जो आपको शायद दो से तीन दिन तक भी बैटरी बैकअप दे सकता है। और फुल एच डी एक डिस्प्ले है, full H D plus display है ऑब्वियसली। और बहुत सारे स्पेसिफिकेशंस है, जैसे कि कैमरा सेटअप सिक्सटी फोर या फिर फोर्टी एट हो सकता है, जो क्वाड कैमरा सेटअप होगा। और आपको सामने भी ट्वेंटी मेगापिक्सल का कैमरा मिल सकता है। तो देखते हैं ये फ़ोन कब तक लॉन्च होता है। गूगल प्ले कंसोल पे तो लिस्ट हो गया है, इसका मतलब कुछ ही दिनों में ही ये इंडिया में लॉन्च होने वाला है। और जो नेक्स्ट सबसे इंटरेस्टिंग न्यूज़ है ये आती है रियलमी की तरफ से। ऐसा बताया जा रहा है कि रियलमी का जो सेवन सीरीज़ है बहुत ही जल्दी आने वाला है, मतलब ये थर्ड सितंबर ही इंडिया में लॉन्च होने वाला है। और ऐसा बताया जा रहा है इसमें सिक्सटी फाइव वाट का फर्स्ट चार्जिंग का सपोर्ट होगा। और आपको तो पता ही है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का आपको प्राइमरी कैमरा सेटअप मिलेगा, क्योंकि रियलमी सिक्स में ही आपको मिलता ही है, तो ये भी ऐसा ही मिलेगा। और आपको चार हज़ार पाँच सौ एम एच का एक बड़ा सा बैटरी मिलता है। और इसमें आपको सेवन ट्वेंटी जी की प्रोसेसर मिलता है, जो आपको सिक्स प्रो में मिलता था वही वाला प्रोसेसर इसमें भी मिलता है। सुपर एमोलेड डिस्प्ले होगा और ऐसा बताया जाए कि अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी हो सकता है। तो देखते हैं ये फ़ोन थर्ड सितंबर तो लॉन्च होगा, उसके बाद इसको बारे में हम अच्छे से बात करेंगे ये फ़ोन कैसा है और क्या इसे लेना चाहिए या नहीं। और जो नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों, ये इससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि ऐसा बताया जा रहा है कि जो इन्फिनिक्स है ये अपना ज़ीरो एट को लॉन्च कर दिया है इंडोनेशिया में। और अगर आप इसके स्पेसिफिकेशंस देखोगे तो फिर आप चौंक जाओगे, क्योंकि ऑसम स्पेसिफिकेशंस है। आपको 6.85 इंच का एक बड़ा सा डिस्प्ले जो ऑब्वियसली फुल एच डी प्लस है और आईपीएस डिस्प्ले आपको मिलता है हीलियो जी नाइन्टी टी वाला प्रोसेसर के साथ, जो ऑब्वियसली एक गेमिंग प्रोसेसर है। तो फिर इन्फिनिक्स का जो मतलब सिस्टम था ना, जो P twenty two P twenty two वाला हीलियो का, लेकिन वो अब जा चुका है और हीलियो जी नाइन्टी टी वाला प्रोसेसर ला चुका है इन्फिनिक्स। और सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का आपको क्वाड कैमरा सेटअप मिलेगा और सामने आपको सेल्फी के लिए दिया गया है फोर्टी एट मेगापिक्सल का डुअल सेल्फी कैमरा, मतलब ऑसम। और चार हज़ार पाँच सौ एम एच का एक बड़ा सा battery with thirty three watt fast charging. और ये इसका जो वेरिएंट है ये है आठ जी बी वन ट्वेंटी मतलब eight G B one twenty eight G B वाला वेरिएंट आपको इंडोनेशिया में जो प्राइस में आया है उसको अगर इंडिया में कन्वर्ट करते हैं तो फिर पंद्रह हज़ार से भी नीचे आता है, मतलब इतना सारा स्पेसिफिकेशंस पंद्रह हज़ार के नीचे। तो देखते हैं अगर ये फ़ोन अगर इंडिया में लॉन्च होता है तो फिर रियलमी, शाओमी इन सबको चकमा आ सकता है, क्योंकि बहुत मतलब गजब स्पेसिफिकेशंस के साथ आएगा और प्राइस भी बहुत ही कम है। तो देखते हैं ये फ़ोन कब तक आता है, शायद ये अक्टूबर के महीने में आ सकता है।
नेक्स्ट न्यूज़ आती है हमारे वन प्लस की तरफ से। आपको तो बताइए वन प्लस अब सारे मतलब सारे जगह पे one plus one plus one plus, क्योंकि कुछ दिन पहले एक ब्रांड वैल्यू था उसका जो वो अच्छा फ़ोन लॉन्च करता है और उसका प्राइस भी अच्छा होता है, लेकिन अब वो वन प्लस नॉर्ड को लॉन्च कर दिया। उसके बाद अब शायद वन प्लस नॉर्ड लाइट को भी लॉन्च करेगा जो ऑब्वियसली अठारह हज़ार के नीचे होने वाला है। उन्होंने खुद ही ट्वीट करके बता दिया और ऐसा बताया जा रहा है अब कि वन प्लस का एक I am मतलब एक वॉच है, वन प्लस वॉच जो I M D I certification पर लिस्ट हो गया है और ऐसा आपको मुकुल शर्मा ने ट्वीट करके बताया है। तो देखते ये वॉच कब तक आता है, इसका प्राइस क्या होता है। अगर प्राइस ज़्यादा होगा तो फिर कोई नहीं खरीदेगा, क्योंकि बहुत सारे वॉच ऑब्वियसली आपको मार्केट में मतलब अवेलेबल है और अगर कोई महंगा ख़रीदना है तो फिर एप्पल तो है हमारे पास। और जो नेक्स्ट न्यूज़ आती है ये और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि ऐसा बताया जा रहा है कि जो टीसीएल है इन्होंने एक नया पेटेंट फाइल कर दिया है। इसमें आपको दिखाया जाता है कि जो मतलब इनका पेटेंट है ये कुछ ऐसा है कि मतलब क्या इन इनविजिबल कैमरा सिस्टम, मतलब आपको कैमरा दिखाई नहीं देगा, मतलब फ़ोन है, कैमरा है, सब कुछ है, लेकिन आपको कैमरा दिखाई नहीं देगा, मतलब कैमरा को हाइड करने वाला ऐसा कुछ सिस्टम है ये। तो <laughs> देखते इंटरेस्टिंग है थोड़ा सा, क्योंकि अगर आपके पास 64 मेगापिक्सल का कैमरा है, वन मतलब 108 मेगापिक्सल का कैमरा है, लेकिन वो दिखाई नहीं दे रहा, तो कैसा होगा। <laughs> देखते ही ये फ़ोन कब तक आता है, मतलब कब तक आता है नहीं, पेटेंट फाइल हुआ है तो आने में बहुत देरी है, लेकिन पेटेंट फाइल हुआ है तो ऐसा आ सकता है फ्यूचर में। और जो नेक्स्ट न्यूज़ है बहुत ही मतलब बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि ये आती है हमारे सैमसंग की तरफ से और ऐसा बताया जा रहा है कि सैमसंग काम कर रहा है कुछ बजट फोल्डिंग फ़ोन में। मतलब आपको तो पता ही है, आपको कुछ दिन पहले मिला था सैमसंग की तरफ से फ्लिप वाला फ़ोन, जेट फ्लिप, और अभी उसका नया वर्जन आया है जो ऑब्वियसली अपग्रेडेड है। और उसके बाद ऐसा बताया जा रहा है कि आपको बजट कैटेगरी में भी ऐसा फ़ोन मिल सकता है, मतलब सैमसंग की तरफ से फोल्डेबल फ़ोन। तो अमेजिंग, ये कॉन्सेप्ट बहुत ही अच्छा है, लेकिन बजट है और सैमसंग की तरफ से तो बजट मतलब आपको तो पता ही होगा ना सैमसंग का बजट कैसा होता है। <laughs> तो देखते हैं ये फ़ोन कब तक आता है और किस बजट प्राइस में ये लॉन्च होता है, इसको भी देखना बहुत ही मतलब इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि सैमसंग का बजट फोल्डिंग फ़ोन है तो बजट क्या होता है सैमसंग का, यही मेन फैक्टर है। और इसके बाद जो और एक न्यूज़ आती है ये भी फोल्डेबल फ़ोन को लेकर ही है, और ऐसा बताया जा रहा है कि फोल्डेबल फ़ोन के साथ आपको एस पेन का भी सपोर्ट मिल सकता है। मतलब गजब यार, एक तो आप बजट फ़ोन में काम कर रहे हो, दूसरा फोल्डेबल फ़ोन के साथ आप एस पेन भी दे रहे हो, तो ऑसम कॉन्सेप्ट बहुत ही अच्छा है। लेकिन कब तक आता है और कब तक मार्केट में अवेलेबल होता है ये अभी तक कोई पता नहीं है, लेकिन, लेकिन बहुत ही जल्दी आएगा ऐसा पता चल रहा है।
और जो नेक्स्ट न्यूज़ आता है ये मतलब लास्ट न्यूज़ है और बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि हम अब फ्यूचर में चले गए हैं, क्योंकि एलजी ने एक ऐसा मास्क निकाल दिया है जो है एलजी के तरफ से LG Puricare wearable air purifier face mask. मतलब बहुत ही बड़ा नाम है, याद तो नहीं होगा मुझे पता है, लेकिन ऐसा एक मास्क है, आप देख सकते हो डिस्प्ले में, बहुत ही अच्छा है। और इसमें आपको चार सौ एम एच का चार सौ या आठ सौ एम एच का एक बड़ा सा बैटरी मिलता है और डुअल फैन का सेटअप है, मतलब आपको एयर एकदम फ्रेश एयर मिलेगा, कोई जीवाणु कोई कीटाणु नहीं आपको मिलेगा। ये इस मास्क को पहनने के बाद आप एकदम सेफ रहेंगे, कोरोना से भी सेफ रहेंगे। <laughs> तो एलजी का ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट है। तो देखते हैं, ये फ़ोन अभी तक तो इंडिया में लॉन्च नहीं हुआ है, लेकिन बहुत ही जल्दी आ सकता है इंडिया में, बाहर के देशों में लॉन्च हो गया है। तो इसका कॉन्सेप्ट अच्छा है, हम फ्यूचर में चले गए हैं। तो फिर दोस्तों आज के लिए इतना ही। आप हमको ज़रूर कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसा लगा, और अगर कोई गलती हुआ है तो भी ज़रूर कमेंट करके वो भी बताना, हम आपको ज़रूर रिप्लाई करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए हंसते रहिए, दूसरों को हंसाते रहिए। Thank you for watching this video.